सर हमने डीटी स्टार्ट तो कर दिया है, बट फाइव सिक्स डेज में खत्म कैसे करें सर? और सर डीटी स्टार्ट करने के बाद कौन सा टॉपिक किस दिन पढ़ना है, किस टॉपिक कितना टाइम देना है, सर ये समझ में नहीं आता सर। सो अगर आपको ये कोई भी दिक्कत है बेटा तो आप एकदम सही जगह आए हो, क्योंकि आज मैं आपके लेके आया हूं डीटी का five to six days self study plan, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि कब कौन सा टॉपिक पढ़ना है, किस टॉपिक कितना टाइम देना है, कैसे टॉपिक्स को बांटना है दिनों में, सो that आपकी पढ़ाई इजी हो जाए और फाइव टू सिक्स डेज में आप डीटी पूरा खत्म कर पाओ। ठीक है, साथ में आपको मैं आज एक सेल्फ स्टडी ट्रैकर भी दूंगा जो आप कैसे यूज कर सकते हो बताऊंगा मैं आपको। एंड इसके साथ आपकी प्रोग्रेस ट्रैक करने के लिए मैं आपके लिए सेपरेट टेलीग्राम ग्रुप बनाऊंगा जिसमें रोज आपकी प्रोग्रेस ट्रैक होगी। तो सब बताऊंगा आपको। चैनल पर भी सब्सक्राइब कर दो और वीडियो लाइक करके शेयर कर दो सब दोस्तों के साथ जिनका ग्रुप टू का अटेम्प्ट है अभी नवंबर में। ठीक है, so let's start. So guys, ये जो five to six days self study plan है अपना, ये हमने क्या किया बेटा, ये फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ में बांटा है। सर ये फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ क्या है बेटा? देखो कुछ बच्चे क्या करते हैं पांच दिन पूरे पूरे देते हैं डीटी को, और कुछ बच्चे क्या करते हैं कि हम सर फाइव सिक्स डेज पूरे नहीं देंगे, हम ट्वेल्व हाफ, हाफ डेज देंगे, ट्वेल्व हाफ डेज। तो आप इसको वैसे भी यूज़ कर सकते हो कि इस प्लान को आप ट्वेल्व हाफ डेज में यूज़ कर सकते हो, और जो बच्चे पाँच छः दिन में पूरा डीटी पढ़ना चाहते हैं वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब देखो फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ क्यों बांटा है हमने। फर्स्ट हाफ हमने समझा है कि सिक्स सेवन आवर्स का फर्स्ट हाफ होगा, सेवन आवर्स के आसपास, और सेकंड हाफ भी आपका सिक्स टू सेवन आवर्स का होगा। I am assuming कि आप ट्वेल्व टू थर्टीन आवर्स पढ़ोगे तब आप जाके फाइव टू सिक्स डेज में डीटी खत्म कर पाओगे। ठीक है, रोज आपको बारह से तेरह घंटे तो पढ़ना पड़ेगा कम से कम, उतना मैं अज्यूम कर रहा हूँ क्योंकि एग्जाम को अभी फिफ्टी डेज ही बचे हुए हैं। ठीक है, डे वन में हमने रखा है बेटा tax rates, PGUP, chapter six deductions first half में। ठीक है, शुरू के सुबह के छः सात घंटे में आप पीजीयूपी, टैक्स रेट्स और चैप्टर सिक्स डिडक्शंस कर सकते हो। ठीक है, पीजीयूपी साथ में क्वेश्चंस कर लेना प्रैक्टिस, टैक्स रेट्स आपको याद करने पड़ेंगे, और बेटा चैप्टर सिक्स डिडक्शंस में आप ट्राई करना कि इंपॉर्टेंट वाले सारे कर लो याद अच्छे से और बचे हुए पढ़ लो एक बार। चैप्टर सिक्स डिडक्शन से क्वेश्चंस अलग से प्रैक्टिस करने की जरूरत है क्या? नहीं है जरूरत। ठीक है, क्योंकि वो अलग अलग चैप्टर्स में क्वेश्चन आता है, इसका इसका पर्टिकुलर क्वेश्चन नहीं आता। ठीक है, सेकंड सेकंड हाफ में आप कर रहे हो taxation of various entities, IFoS, deemed dividend और वीडीए। अब सेकंड हाफ में मैंने थोड़े इजी टॉपिक्स रखे हैं, ठीक है, और छोटे टॉपिक्स रखे हैं। अच्छा एक बात ध्यान रखना, टैक्सेशन ऑफ वेरियस एंटिटीज से मेरा मतलब है buy back, amalgamation, demerger, political parties और वो इलेक्टोरल ट्रस्ट, ये सब चीज़ें हैं इसमें। ठीक है, और बिजनेस ट्रस्ट, इन्वेस्टमेंट फंड, ये सब है, छोटे छोटे टॉपिक सारे, ये आप कर सकते हो आराम से। सेकंड हाफ में आईएफओएस, डीम्ड डिविडेंड और वीडीए, ये सब स्मॉल टॉपिक्स रखे हैं मैंने सेकंड हाफ में। ठीक है, अब सेकंड डे मैंने रखा है डे टू में फर्स्ट हाफ में capital gain, advance tax, two thirty four ABC. ठीक है, फर्स्ट हाफ मैंने सेकंड डे का थोड़ा सा लाइट दिया क्योंकि आपका फर्स्ट डे का सेकंड हाफ थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है, इसलिए इसमें से एक आध टॉपिक आप यहाँ भी लेके आ सकते हो फर्स्ट हाफ में सेकंड डे के। ठीक है, सेकंड हाफ मैंने रखा है trust, exit tax, TDS, TCS.
ठीक है। यहाँ पे लाइट लाइट किया थोड़ा सा और यहाँ पे थोड़ा सा आपको हैवी किया, कैसे, trust, exit tax, TDS, TCS, okay. ये आपको सेकंड डे खत्म करना है, ठीक है। डे थ्री में आप MAT, ten double A, A M T और डी डबल ए करोगे और सेकंड हाफ में करोगे equalisation levy, advance ruling, penalties. आपका यहाँ पे थोड़ा सा फर्स्ट हाफ भारी रखा है मैंने, सेकंड हाफ ईजी रखा है, ठीक है। फोर्थ में आपको डे फोर में करना है ट्रांसफर प्राइसिंग, असेसमेंट और आर वाई फाइलिंग, और सेकंड हाफ में करना है सर्च सीजर अपील रिविजन, ठीक है। अब डे फोर थोड़ा सा आपको भारी जाएगा, मतलब इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा अच्छे मोमेंटम के साथ, ठीक है। ट्राई करना आपका डे थ्री, थ्री में अगर ये टॉपिक जो मैंने दिए हैं जल्दी खत्म होते हैं तो डे फोर का कोई टॉपिक आप डे थ्री में भी खत्म कर सकते हो, ठीक है। डे फाइव में पर, पर एक बात ध्यान रखना, मैंने जितने टॉपिक्स दिए ना सारे अचीवेबल है, सारे अचीवेबल है और सारे उस उतने टाइम में हो सकते हैं पक्का पक्का, ठीक है। डे फाइव में रखा है मैंने N R taxation, tax treaties, model tax convention और बेप्स, ठीक है। एंड सेकंड हाफ में miscellaneous topics, inter topics, GAAR, DRP, liability and special cases. बेटा ये जो प्लान है ना ये आप डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम my Telegram channel, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से डाउनलोड कर लो और चैनल ज्वाइन भी कर लो, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट आपके लिए फॉर नवंबर ट्वेंटी थ्री प्लान्ड है, ठीक है। दूसरी बात देखना है यहाँ पे डे सिक्स रखा है अपन ने। अब कुछ बच्चे ना फाइव डेज में करना चाहते हैं, कुछ बच्चे सिक्स डेज में करना चाहते हैं। जो बच्चे सिक्स डेज में करेंगे ना उनको बस सेम प्लान फॉलो करना है बेटा। आप जो भी सिक्स डेज में करने का प्लान कर रहे हो उनको ये टारगेट रखना है पाँच दिन में ही खत्म करना है। उनको टारगेट क्या रखना है, पाँच दिन में खत्म करना है। बट सिक्स डे दिया हमने किस चीज़ के लिए, ये जो ऊपर के टॉपिक्स है इसमें से थोड़े टॉपिक्स निकाल लिए हैं। जैसे आर ओ आई फाइलिंग अपन ने यहाँ से लेके आ गया इधर, डी टी डब्ल्यू यहाँ से लेके आया इधर, एंड एन आर टैक्सेशन के रिमेनिंग क्वेश्चंस, ठीक है। और यहाँ पे रखा है T D S T C S remaining questions, P G P remaining questions, ठीक है। डे सिक्स हमने सिर्फ ऐसा रखा है कि आपके ऊपर ऑप्शनल रखा है। मैं अभी बोलूँगा जो बच्चे डे सिक्स का भी प्लान कर रहे हैं वो पाँच दिन में ट्राई करो ये पूरा खत्म करने का, जो टॉपिक्स बचते हैं वो डोज डे सिक्स में लेके जाओ, ठीक है। पर ट्राई करना पाँच दिन में ख़त्म कर दो। और जैसे आप बेटा ये फाइव डेज सिक्स डेज का ये करोगे प्लान, इसके बाद आप क्या कर सकते हो, इसके बाद आपको मॉक टेस्ट देना है आपका, आईसीआई का मॉक टेस्ट जो है ना, मॉक टेस्ट वन, वो आपको देना है, ठीक है। एक दिन जिस दिन खत्म हो जाएगा आपका पढ़ाई उस दिन दे देना आप लोग मॉक टेस्ट, ठीक है। दूसरी बात, आप यूट्यूब चैनल तो ऑलरेडी हो, पर ये जो पीडीएफ डाउनलोड करेगा टेलीग्राम से उसके लिए मैंने लिंक दी है यहीं पे चैनल की, Telegram channel की यहीं से लिंक दी है, यहाँ से आप खोल सकते हो डायरेक्टली, Telegram channel खुल जाएगा। एंड बेटा मैंने ना ये जो भी चैप्टर आपको करने हैं जिसमें भी दिक्कत जा रही है आपको, इसमें मेरी डीटी की रिविजन प्लेलिस्ट है, उसकी भी लिंक डाल दी मैंने यहाँ पे। आप प्लेलिस्ट खोलोगे तो आपको लिंक खुल जाएगी प्लेलिस्ट की डीटी की, ठीक है, है ना। और इसके अलावा आपको मैंने साथ में दिया स्टडी ट्रैकर। अब से स्टडी ट्रैकर कैसे फॉलो करना है, तो स्टडी ट्रैकर में क्या है, आप जैसी पढ़ाई करना चालू करोगे ना तो डे वन में जो टॉपिक्स आपके हुए हैं, ठीक है, ये प्रिंट कर लेना आप, tax rate, P G U P, chapter six से डिडक्शंस, ठीक है। खत्म होते जा रहा है जो टॉपिक्स वो यहाँ पे लिखते जाओ, ठीक है, और वो कट करते जाओ लिख के कि भाई हो गया ये टॉपिक्स, ठीक है। दूसरी बात, फर्स्ट हाफ में जो पढ़ते पढ़ते आपको ऐसा लगेगा कि ये टॉपिक बाद में पढ़ने भी हमको, या उसमें से कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना है हमको, वो सब स्टडी ट्रैकर में लिख लो आप। जैसे मान लो पीजीयूपी में मुझे पर्टिकुलरली ऐसा देखना है कि मुझे ना वो टोटल इनकम वाले क्वेश्चन एक दो देखना है, टोटल इनकम वाला क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखना है मुझे, तो मैंने लिख दिया। मेरे को R T P November twenty three question देखना है एक, वो मैंने लिख दिया। तो ऐसे आप करके इसको यूज़ कर सकते हो। ऐसे हर दिन का आपको टॉपिक्स लिखना है, कट करना है यहाँ पे। तो स्टडी ट्रैक करते रहोगे ना तो प्रॉपर स्टडी ट्रैक होती रहेगी आपकी एंड ख़त्म होती रहेगी। इसके अलावा बेटा जो डीटी का सेल्फ स्टडी प्लान का ये जो बनाया है अपन ने, इसका ग्रुप बनाया है टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे ग्रुप है, मैंने अपने चैनल पे आप देखोगे अगर तो चैनल पे ना अभी पोस्ट किया है एक, जिसमें ना ग्रुप की लिंक डाली है, ठीक है। ये ग्रुप की लिंक डाली है, ग्रुप की लिंक ज्वाइन कर लो आप, D T five to six days study plan. ये ग्रुप ज्वाइन करने के बाद मैं रोज़ इस पर आपकी स्टडी प्रोग्रेस चेक करने वाला हूँ, ठीक है। रोज़ आपसे पूछूँ कितनी पढ़ाई हुई और बीच में गाइड भी करता रहूँगा। जो भी चैप्टर्स आप स्टार्ट करने वाले रहोगे ना, हर पर्टिकुलर चैप्टर के लिए गाइड करूँगा साथ में कि इस चैप्टर में ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर को इतना टाइम देना। वो रोज़ का हर दिन उस मतलब ये इस, इस ग्रुप में मैं गाइड करूँगा हर चैप्टर के लिए, ठीक है। तो ये मतलब बहुत ही सक्सेसफुल और बहुत ही फ्रूटफुल आपके लिए रहेगा ये डीटी का फाइव डेज प्लान। तो मेरे साथ डीटी खत्म कर लो बढ़िया से। अब ये प्लान स्टार्ट कब से कर रहे हैं बेटा अपन? ये अपन कर रहे हैं बेटा फिफ्टीन सितंबर से, ठीक है। अब सर फिफ्टीन सितंबर से क्यों स्टार्ट करो, हम कल से स्टार्ट करना चाहते हैं। जो बच्चे कल से स्टार्ट करना चाहते हैं कल से कर दो, बट जब मैंने प्लान निकाला तो ऑलरेडी कुछ कोई बच्चे कुछ ना कुछ पढ़ रहे होंगे, तो वो आप रैप अप कर लो कल एक दिन में फोर्टीन को, और फिफ्टीन से मेरे साथ ये स्टडी प्लान चालू कर दो, ठीक है। अब जो ये वीडियो बच्चे बाद में देखेंगे आफ्टर एटीन सितंबर, नाइनटीन सितंबर, ट्वेंटी सितंबर, तो आप लोग क्या करना बेटा, ये प्लान को प्रॉपर फॉलो करना। और मैंने हर day one, day two, day three का मैंने वीडियोस डाले होंगे ग्रुप पे मेरे, ठीक है। ग्रुप पे मैंने गाइड किया होगा day one, day two, day three में, ठीक है। तो वो आप लोग पक्का पक्का से देख लेना, ठीक है। जब भी आप करोगे तो डे वन का क्या गाइड किया मैंने, डे टू क्या गाइड किया, वो सब देख लेना, ठीक है। मुझे लगता है बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव तरीके से समझा दिया मैंने आपको कैसे हमको ये प्लान फॉलो करना है, ठीक है। अब ये प्लान किसके लिए बेटा? ये प्लान उनके लिए जिनकी डीटी की पढ़ाई एक बार हो चुकी है, क्लास एक बार हो चुकी खत्म। अच्छा पढ़ाई नहीं भी तो क्लास तो खत्म हो चुकी है, ठीक है, उनके लिए है जिनको फाइव टू सिक्स डेज में डीटी खत्म करना है, राइट। अब जो बच्चे क्लास ही कर रहे हैं वो तो ये नहीं कर सकते, ठीक है। इसके अलावा जो बच्चे फास्ट ट्रैक क्लास के लिए अभी भी सोच रहे हैं कि सर फास्ट लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हमारे कंसेप्ट बहुत वीक है, तो आप बेटा अभी भी ले सकते हो मेरी फास्ट ट्रैक बैच, जिसकी प्राइस हमने बहुत कम कर दी, थ्री ट्रिपल नाइन की फास्ट ट्रैक बैच कर दी है, ठीक है। क्योंकि नवंबर अटैम्प्ट आपका गोल्डन अटैम्प्ट है, आखिरी अटैम्प्ट है ओल्ड कोर्स का, and I want you all to pass. I want कि कोई बच्चा डी टी का ना रुक जाए, तो मैंने उसके प्राइस एकदम स्लैश कर दिए, ठीक है। तो वो आप ले सकते हो मेरे वेबसाइट से। बाकी मैंने सब कुछ बता दिया आपको। जो ग्रुप की लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Telegram channel पे मिल जाएगी, जाके आप चेक कर लो, ज्वाइन कर लो, ठीक है। ओके बेटा, थैंक यू सो मच. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, प्लीज़ कमेंट करके बताना कैसा लगा प्लान आपको, और कुछ प्लान में डाउट्स हो तो वो पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में मुझे, और प्लीज़ शेयर करना सब दोस्तों के साथ अपने, ठीक है। चलो ओके, बाय बाय, सी यू, मिलते हैं।